फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं potato and bread roll. Bread potato roll तो कैसे बनाएँ? सबसे पहले हमने यहाँ पे आलू, धनिया पत्ते, हरे मिर्च, कटे हुए प्याज और ब्रेड, थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर पाउडर का एक चम्मच इस तरह पानी में मिल करके रख लिए हैं, पानी बना लिया है उसका। और यहाँ पे पटाटो को हम प्याज, मिर्च, धनिया पत्तर में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो बहुत ही आसान प्रोसेस से हम बना रहे हैं, बहुत ही tasty healthy bread potato roll. तो इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। दोस्तों, मसाले में हमने हल्दी छोड़ के बाकी जीरा, धनिया, थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा गरम मसाला दिया है बस। उसके बाद में नमक अपने टेस्ट के हिसाब से दिए हैं। इसको अच्छी तरह से आलू को इसमें मिक्स कर लेंगे। तो हमने यहाँ पे बढ़िया से एक गोला बना के रख दिया है। उसके बाद में अपने हाथों से लेंगे, इस तरह रोल कर देंगे। तो हमने ब्रेड का टान वाला हिस्सा काट के निकाल के ग्राइंडिंग कर दिया है और ये नरम वाले में तो हल्का सा बेलन लगाकर इसको थोड़ा सा बड़ा कर दिया है। अब यहाँ पे आलू का इस तरह रोल कर लेंगे। उसके बाद में एक ब्रेड लेंगे, हल्का सा ब्रश में जो हमने कॉर्नफ्लोर पाउडर का पानी बनाया है वो लगा देंगे साइड में कि अच्छी तरह ये चिपक के अपने रोल को पकड़ ले। ये देखिए, उसके बाद में इसको अच्छी तरह फोल्ड कर लेंगे और हल्के हल्के से कॉर्नफ्लोर पानी का पानी लेकर इस तरह से इसको बंद कर लेंगे इसका। ये देखिए, ये अंश उसका बंद कर लेंगे। उसके बाद में इसी पानी में इसको डुबो कर <laughs> ऐसे पूरा बिल्कुल डुबा देंगे ये पानी में। यहाँ पे देखिए, ये पानी में बिल्कुल इसे हमें डुबा देंगे यहाँ पे, ये देखिए। उसके बाद में जो हमने साइड का ब्रेड ग्राइंडिंग किया हुआ था इसमें लगा लेंगे। उसके बाद में इसको फ्राई कर लेंगे। दोस्तों, आप चाहिए तो ज़्यादा तेल डाल के फ्राई कीजिए या हल्का सा तेल में इस तरह से फ्राई करके निकाल लीजिए। हम यहाँ पे थोड़ा बहुत तेल दिए हैं तो हम थोड़ा तेल में कंजूसी नहीं कर रहे, बट हमें ज़्यादा ऑयलिया खाना मना है। घर में सब नाराज़ हो रहे हैं कि इतना सारा ऑयलिया खाना खाने से तबीयत ख़राब हो जाती है, तो इसलिए हमने हल्का सा ऑयल में बस फ्राई करना है। तो आपके भी घर में अगर कोई ऑयल से प्रॉब्लम हो, आपके बड़े बोलें कि इतना सारा ऑयलिया खाना ना खाएं, तो हल्के से तेल में इस तरह फ्राई करके भी खाया जा सकता है। कोई ज़रूरी नहीं है कि इसको पूरा तल के खाया जाए, यहाँ पे फ्राई करके भी खा सकते हो आप। यहाँ पे ये देखिए, बढ़िया से हमने फ्राई कर लिए हैं। उसके बाद हम प्लेट में सर्व करेंगे, सॉस के साथ में खाएंगे। दोस्तों, बहुत ही tasty roll, potato roll. Video अच्छा लगे तो लाइक करना। Thanks for watching.